दोस्तों, अगर आप 2024 में तेजी से ग्रोथ करना चाहते हैं और एक ऐसा करियर बनाना चाहते हैं जिसमें आप आसानी से 8.5 लाख रुपए प्रति माह कमा सकें, तो आपको सही जगह पर हैं। आज हम आपको बताएँगे कैसे आप सिर्फ 6-12 महीने में एक सफल Data Scientist बन सकते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। क्या है Data Scientist? Data Scientist वह प्रोफेशनल होते हैं जो डेटा का उपयोग करके बिजनेस के लिए महत्वपूर्ण निर्णय लेते हैं। वह बड़े डेटा सेट्स का विश्लेषण करते हैं, पैटर्न्स को पहचानते हैं और उन पर आधारित सॉल्यूशंस तैयार करते हैं जो कंपनियों को उनकी रणनीति में सुधार करने में मदद करते हैं। क्यों बने Data Scientist? Data Scientist की मांग तेजी से बढ़ रही है। आज के समय में हर कंपनी को डेटा एनालिसिस की जरूरत होती है, चाहे वह एक स्टार्टअप हो या एक बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी। इस प्रोफेशन में आप न सिर्फ एक आकर्षक सैलरी कमा सकते हैं, बल्कि खुद को एक फ्यूचर प्रूफ करियर में स्थापित कर सकते हैं। Data Scientist बनने के लिए स्किल्स। Data Scientist बनने के लिए आपको कुछ खास स्किल्स की जरूरत होगी। एक, Python और आर प्रोग्रामिंग, ये दो लैंग्वेजेस डेटा एनालिसिस के लिए सबसे ज्यादा इस्तेमाल होती हैं। दो, SQL, यह भाषा आपको डेटाबेस से डेटा निकालने और उसे मैनेज करने में मदद करती है। थ्री, Machine Learning, आज के समय में Machine Learning का ज्ञान Data Scientist के लिए बहुत जरूरी हो गया है। चार, DataVisualization, इसके लिए आप टूल्स जैसे टैबलो या पावर बीआई का इस्तेमाल कर सकते हैं। Data Scientist बनने का सबसे तेज तरीका, बात करते हैं कि आप कैसे सबसे तेजी से Data Scientist बन सकते हैं। वन, फाउंडेशनल स्किल्स पर काम करें। पहले तीन महीने में Python, SQL और DataVisualization टूल्स में महारत हासिल करें। इसके लिए आप कोर्सेरा, यूडेमी या यूट्यूब जैसी प्लेटफॉर्म्स का उपयोग कर सकते हैं। दो, Machine Learning सीखें। अगले तीन महीने में Machine Learning की बेसिक्स सीखें। कैगल जैसी वेबसाइट्स पर प्रोजेक्ट्स करें, जिससे आपका अनुभव भी बढ़ेगा। तीन, रियल लाइफ प्रोजेक्ट्स पर काम करें। इसके बाद आप छोटे मोटे प्रोजेक्ट्स पर काम करें जो आपको इंडस्ट्री में अनुभव देंगे। गिटहब पर अपना पोर्टफोलियो बनाएँ। चार, नेटवर्किंग और इंटर्नशिप। लिंक्डइन पर प्रोफेशनल से जुड़ें और इंटर्नशिप की तलाश करें। यह आपको इंडस्ट्री में एंट्री दिलाने में मदद करेगा। पाँच, जॉब्स के लिए अप्लाई करें। अंत में जब आप 6-12 महीने का अनुभव प्राप्त कर लें तो जॉब्स के लिए अप्लाई करें। ग्लासडोर, लिंक्डइन और इंडीड जैसी वेबसाइट्स पर अपनी प्रोफाइल बनाएँ। क्या आप इतना कमा सकते हैं?
बिल्कुल, अगर आप इन स्किल्स में महारत हासिल कर लेते हैं और अच्छे प्रोजेक्ट्स पर काम करते हैं तो 1.5 लाख रुपए प्रति माह कमाना बिल्कुल संभव है। डेटा साइंटिस्ट्स की डिमांड लगातार बढ़ रही है और कंपनियां इस प्रोफाइल के लिए अच्छे खासे पैसे देने को तैयार हैं। तो दोस्तों, अगर आप 2024 में अपने करियर नई ऊंचाई पर ले जाना चाहते हैं तो Data Science आपके लिए एक बेहतरीन विकल्प हो सकता है।
को एक।
मेहनत, लगन और सही दिशा में प्रयास करें और आप एक सफल Data Scientist बन सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, अगर आपके कोई सवाल हैं तो कमेंट्स में जरूर पूछें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।